हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Johar jharkhand study में। कि आप सभी को पता है कि JHARKHAND में छब्बीस हज़ार प्राथमिक शिक्षकों की बहाली आई है और दोस्तों पेपर टू में जो क्षेत्रीय लैंग्वेज आपको पढ़ना है, इसमें उसमें आपको जो बुक पढ़ना है khortha का, वो कौन सा बुक पढ़ना है कक्षा वन टू फाइव में और सिक्स टू एट में क्या पढ़ना है, सब कुछ बताएंगे। साथ ही साथ इसका तैयारी आप कहाँ से करें, कौन बुक से करें, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में, इसलिए लास्ट तक बने रहें और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले कक्षा वन टू फाइव के बारे में बात करते हैं कि क्या-क्या है सिलेबस में, हमें क्या-क्या पढ़ना है। और दोस्तों मैं बता दूं, ये जो पेपर टू है आपका सौ नंबर का है। इस परीक्षा में ज़्यादा नंबर लाने से आपका मतलब कि रिजल्ट होने का ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस रहेगा। तो देखिए क्या कुछ है। मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि khortha का जो ये सिलेबस है दोस्तों, आपका same to same C K S T के जैसा है। जो ट्वेल्व लेवल की वैकेंसी आई थी JHARKHAND में, वो रद्द हो गई है, अभी नहीं आई है टाइपिंग वाला। सेम टू सेम सिलेबस यही है दोस्तों, जिसमें आपको पहले पढ़ना है गद्य, गद्य भाग, पद्य भाग, ठीक है। और आगे देखिए सहायक पुस्तक khortha गद्य पद्य संग्रह, पहला ये देखिए ये पढ़ना है। khortha साहित्य साहित्य परिषद बोकारो के द्वारा निकाली गई है। khortha निबंध जो कि बी एन ओहदार ने लिखा है, उसको पढ़ना है। तीसरा में नाटक है जो डा नाटक जो सुकुमार जी ने लिखा है, इसको पढ़ना है। फरीज डहर को पढ़ना है। पद्य साहित्य में देखिए आपको क्या क्या पढ़ना है। सहायक पुस्तक है, ये बुक का नाम है एक पथिया डोंगल महुआ, जिसके लेखक है संतोष महतो। दूसरा है सोन माटी विनोद कुमार। कविता भाग डिंडक डोवानी, तातल हेमाल, ये सब पढ़ना है। आगे देखिए दोस्तों कविता संग्रह में आपको नीचे क्या है, खो, khortha व्याकरण ए के झा का पढ़ना है और निबंध समसामयिक विषय पे, इतना ही पढ़ना है आपको। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये जो सिलेबस है सेम टू सेम, मतलब कक्षा वन टू फाइव में जो सी के एस टी का था दोस्तों, सी के एस टी यानी computer knowledge and Hindi typing का जो khortha का सिलेबस है सेम टू सेम रखा गया है। और मैं आप सभी को एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि इसका सारा नोट्स हमारे पास अवेलेबल है और आप लोग चाहे तो इसे परचेज कर सकते हो, ठीक है। और मैं उसका इन्फॉर्मेशन बाद में दूंगा कैसे परचेज करना है। और, और आप लोग पूरा एकदम हैंड रिटन नोट्स आपको, ये जो सिलेबस है इसका पूरा नोट्स हमारे पास है, जिसे मैंने लिखा है, अपने हाथों से बनाया है और इसे आप परचेज कर सकते हो। लेकिन मैं इसे फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं देना चाहता हूँ, क्योंकि दोस्तों मैं फ्री भी दे सकता था, लेकिन इसलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि फ्री चीज़, फ्री वाला चीज़ का कोई भी महत्व नहीं समझता है। लगेगा कि इसको कहीं से मिला है इसलिए फ्री में बांट रहा है, इसलिए मैं फ्री में नहीं बांट रहा हूँ। इसके लिए आपको कॉस्ट लगाएंगे, ठीक है, वो मैं बाद में इन्फॉर्मेशन करूँगा, ठीक है। पूरा पूरे नोट्स है जितना भी आपका सिलेबस है, यदि आप तैयारी करना चाहते हो तो ले सकते हो, बाकी बात लेना या ना लेना इट्स योर चॉइस. ओके, तो ये आपका हो गया पेपर 1 का। दोस्तों कक्षा 6 टू 8 के लिए जो khortha का सिलेबस है मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, ये JSSC CGL का जो सिलेबस है सेम टू सेम हूबहू वही रखा गया है। यानी JSSC CGL का जो सिलेबस है सेम टू सेम वही रखा गया है। पहले आपको व्याकरण पढ़ना है, आ, आगे है पद्य साहित्य में देखिए ये सब पढ़ना है, khortha लोकगीत, संस्कार गीत, सोहराई गीत, श्रम गीत, बाल गीत, ऋतु गीत, सामान्य गीत। और दोस्तों मैं आपको बता दूं हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ये khortha के जो आ, आ, khortha, और मैं आपको बता दूं khortha का जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप में है, और दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो आपका सिलेबस है ये सिलेबस वाइज हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जो JSSC CGL का टेली, टेलीग्राम ग्रुप है khortha का, उसमें सारे ये सब टॉपिक वाइज करवाए जा रहे हैं, चैप्टर वाइज करवाए जा रहे हैं। और मैंने आप लोगों को तो ये 10 गीतों का गीतों का अध्ययन भी हमारे चैनल पे करवा दिया है ऑलरेडी, आप लोग जाकर देख सकते हो। और ये 10 शिष्ट कविताएं भी मैंने अपने चैनल पे करवाया हुआ है। तो पहले पढ़ना है संस्कार गीत, पर्व गीत, श्रम गीत, बाल गीत, ऋतु गीत, सामान्य गीत, ये सब आपको सारे कहाँ कहाँ से पढ़ना है बुक, वो मैंने भी वीडियो बना के डाली हुई है कहाँ कहाँ मिलेगा बुक। और इसका पीडीएफ भी हमारे टेलीग्राम ग्रुप में इसका सारा का पीडीएफ अवेलेबल है, आप जाके डाउनलोड भी कर सकते हो। ठीक है, गीत में देखिए ये है मांदर बाजरे, बा, बांसी बाजरे, बोने पाकले सैया कोर, इसमें 10 गीत है, ये भी मैंने अपने चैनल पे करवाया हुआ है, आप जाके देख सकते हो। ठीक है, तो इतना आपको पढ़ना है, 10 कविताएं पढ़नी है और एक पथिया डोंगल महुआ भी पढ़ना है, और ये सब प्रतिनिधि कविताएं, 10 कविताएं और 10 गीत पढ़ना है। फिर आगे देखिए गद्य साहित्य में आपको क्या करना है, लोक कथा पढ़ना है। इन लोक कथाओं का मैंने क्विज अपने टेलीग्राम ग्रुप पे पूरी तरह से करवा दिया है, आप जाके देख सकते हो। हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज़रूर विजिट कीजिए, JSSC CGL khortha जो ग्रुप हमने बनाया है उसमें जाइए, जिसका लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ, सारा का आपको क्विज मिल जाएगा, है ना। और देखिए नीचे आपका khortha की 8 आधुनिक कहानियाँ, ये सब भी मैंने आधा करवा दिए हैं, ये सब भी करवा देंगे। फिर आगे नाटक चाबी काठी है, श्रीनिवास पानेरी द्वारा लिखा गया है। फिर देखिए आगे है 8 साहित्यिक निबंध, भाई बहन के सब्र प्यार के प्रतीक परब करम, इसको भी मैंने अपने चैनल पे कराया है। फूल कर परब सहरुल आर तकर प्रासंगिकता, इसको भी मैंने किया है अपने चैनल पे। और बाकी बात ये सब मैंने नहीं किया है, तो ये सब भी मैं करवा दूंगा। तो आप लोग यदि कक्षा 6 टू 8 का तैयारी करना चाहते हो khortha का, तो आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे ज़रूर जुड़ जाना, जिसका लिंक मैंने नीचे दे दिया है। और, और दोस्तों मैं बता दूं, इसका भी मैं बहुत जल्द इसका नोट्स मैं लाने वाला हूं, तो थोड़ा सा वेट कीजिए, तो कुछ बाकी है, नोट्स इसका भी आ जाएगा। अभी फ़िलहाल कक्षा 1 टू 5 का अवेलेबल है, और आप लोग खरीद सकते हो, जिसका इन्फॉर्मेशन मैं बाद में दूंगा। और आप लोग जिनको जिनको लेना है नीचे जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, बहुत ही कम कॉस्ट में मैं आपको दे दूंगा हैंड रिटन नोट्स, जो कि मैंने खुद से लिखा है। दोस्तों बुक आपको हर जगह मिल जाएंगे रांची में, और अगर रांची से बाहर हैं तो आप देखो, नहीं मिलता तो रांची में अवेलेबल है, सारे बुक आपको ईजिली मिल जाएगा। और इनका पीडीएफ भी चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में इसका पीडीएफ अवेलेबल है। धन्यवाद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।